पिए के समय 60 रुपय का पेट्रोल होता था, आज 107 रुपय का है इंटरनाशनल मार्केट में तेल के दाम गिरे हैं मगर हिंदुस्तान में तेल के दाम, पेट्रोल के दाम कभी नहीं गिर सकते इस देश में पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते जाएंगे इंटरनाशनल मार्केट में जहां से हम खरीदते हैं वहां पे डाम घटते जा रहे हैं और हिंदुस्तान में बादाम बढ़ते जा रहे हैं फाइदा किसको? उनी दो तीन उद्योग पतियों को अरब पतियों को पेट्रोल साट रुपे का मिलता था आज कितने का मिलता है? एक सो साथ रुपे का मिलता है और जहां भी नरेंद्र मोदी जी जाते थे जहां भी बीजेपी के नेता जाते थे महिंगाई की बात करते थे मगर आज महिंगाई की बात नहीं करते हैं पेट्रोल साट रुपे का था आज एक सो साथ रुपए का है हर रोज हमारी जेब में से पैसा निकलता है राहुल जी हम तपस्वी है ये सारा का सारा पैसा उन तीन चार पूजा करने वाले लोगों के हवाले क्यों जा रहा है करवा रहा है